हलो फ्रेंद्स होगें बाक्टो बाई चरनल आज के वीडियो में आपके साथ एक लग्जरी स्मीटन हॉल शेयर करने वाल हूँ और यह जो स्मीटन हॉल है यह मैंने करीबन एक मैंन पहले ही से पर्चिस कर रखा था पर कुछ बज़े थी जिसके बज़े से मैंने यह जो 28 रूपीज यारी 300 रूपीज तो ऐसा क्या है इस बॉक्स में जिसके लिए मुझे 300 रूपीज पे करना पड़ा है और क्या-क्या ऐसे बहुत सारी ट्राइब वैक मैंने जो यहां पर मंगबाया है कौन से कौन से जो पोड़क्स है मैंने इसमें मंगबाया है तो सब कुछ म मैं इस वीडियो में आपको दीजर्स में शेयर करूंगी इससे पहले जो लोग मेंचल पर ने आया हो किस मेंचल को सब्स्रेब कर दो साथ में बेलवरन को भी क्लिक कर दो इससे पहले मैंने एक स्मितेंध हौल की वीडियो शेयर किया था जहां पर मैंने बताया था कि मुझ जरूर देखो अगर आप मीटेंस से कोई भी और और बगेरा पर्चेस करते हो तो तो चलो फड़ा फड़ से मैं इस बॉक्स को अन्बॉक्सिंग कर लेती हो और बताती हो कि इसमें मुझे क्या-क्या रिजीव हो है सबसे पहले मुझे यहाँ पर कुछ आक्स का एक मतलब एक आड कार्ड मिला है और आप जानते हो जिया अगर आप समीटेंस साब पर्चेस करते हो तो आप आपको अक्वालोजी का का यह जो मतलब कार है यह हर एक पाकेजिंग में आपको मिलता है उसकी बाद फिर से मुझे ए इक्स्टर पे करना पड़ा था क्योंकि यह प्लाम का आप देख सेकती क्यूछ सा एक बैग है यह बहुत ही क्यूट सा है और इसमें बहुत सारा प्रोडक्स है जो फर्स्ट प्रोडक्ट है वो है प्लाम का यह ग्रीन टी अलकोहल फी टोनर आप जानते हो कि मैंने यह तोनर कुछी दिन पहले ही समेटिन से एक प्राइ किया था और मुझे काफी पसंद आया तो मैंने सोचा किया फिर से मैं मतलब प्राइल कर पाऊंगी या नहीं जब मैंने यह सारी पूरस देखा तो मैं जल से जल इससे मतलब एक टू कर लिया था तो यह रहा फर्स्ट प्रोडक् इस यह पर है उसकी बाद मुझे रिसीव हुआ है प्लम का यह ग्रीन टी मैटिफाइंड मॉस्टर एजर और इसका जो पाकेजिंग है दोस्तों बो फिप्तिन एमिल है और इसका जो प्राइस है वो वन हंडेड फिप्ति रूपेस है तो यह जो चार पोड़क्ट है ना दो स्मितन के लास्ट में आप एक ओप्शन देखो कि जहाँ पर आपको बाई करने का बहुत सारा पोड़क्ट से अब आप एक्स्ट्रा कुछ बाई करना चाहते हो तो आप कर सकते हो तो मैंने यह बाला पोड़क्ट जो है वो बाई कर लिया उसकी बात मुझे मैंने जो दोस्तो मुझे बहुत दिनों से एक पर्फ्यूम ट्राइ करना था क्योंकि पर्फ्यूम का जो स्मेल है वो थोड़ा हर्ड होता है और जो जिन लोगों की सेंसिटिव नोज होते हैं के लिए पर्फ्यूम बगेरा में सजस्ट नहीं करते हूं के लिए बादी मिस्ट तो बह वो भैनिला है और थोड़ा बहुत चॉकलिटी है हाला कि मुझे इसका जो स्मेल है वो थोड़ा फ्लावरी यानि फ्रूटी सा मुझे पसंद नहीं आया पर मुझे लागा ये कुछ अलग सा स्मेल होगा पर नहीं ये थोड़ा मतलब मुझे पसंद बिलकुल नहीं आया पर कोई बाद नहीं मैं से ट्राइल ज़रू करूंगी उसके बाद मुझे रेसिव हुआ है मैंने जो मतलब एक और ट्राइल पॉइंट में मैंने परचिस किया था वो है प्लम का ये चार्मूलेन अन ग्रीन ती ये फेस क्राब है ये बाइटनिंग फेस क्राब है अगर आपकी स् पर प्लम का हाली में जो लांच हुआ है वो मैंने और किया है वो है प्लम का ग्रीन टी ये है ओएल फ्री मॉस्टराइजर ट्रेग्रेंस पी ठीक है और इसका जो पैकेजिंग है बो फीप्तीन एमिल है और इसका जो प्राइस है बहुत देसरुपे है इसका फुल बहुत है मैंने इसे पर्चेस किया है क्योंकि इसके लिए मुझे दो फाइस मिला था कि ये एक और इसके लिए भी मुझे दो टैलकों लिया था मतलब दो टैलकों में मुझे ये रिजी भुआ था तो यह गया चिसिक्स ट्रेयल पर्वाट का जो पोड़क्स हैं उसके अच्छी है इसका जो packaging है दोस्तों बहुत 20 ml है और इसका जो price है दोस्तों यहाँ पर price available नहीं है mention नहीं है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि यह sample pack है not for sale उसके बाद यहाँ पर मुझे रिसीव हुआ है M.Cuffin का यह Naked and Raw coffee shampoo ठीक है इसका जो packaging है दोस्तों वो 30 ml है और इसका जो price है ना दोस्तों यहाँ पर mention नहीं है दोस्तों क्योंकि यह free porous था तो शायद mention नहीं है यहाँ उसके बाद मुझे M.Cuffin का एक और face wash receive हुआ है जो की Naked and Raw espresso coffee face wash है इसका जो packaging है वो 20 ml है और यह all skin type क्या है इसका जो price है वो भी mention नहीं है दोस्तों यहाँ पर mention नहीं है उसके बाद मुझे P का एक body wash मिला है यह लड़कों के लिए है अगर आप लड़की भी हो तो भी आप इसे try कर सते हो मैं तरसे definitely try करूंगी और इसका जो packaging है वो 50 ml है और इसका जो price है वो 125 रोपीज है ठीक है उसके बाद मुझे यहाँ पर और एक चीज रीजी हुआ है जो कि है वर्ल्स्टों का यह perfume इसका जो name है वो है Hydra Energy आप देख सकते हो इसका जो packaging है वो 2 ml है और इसका जो price है वो name mention यहाँ पर नहीं है क्योंकि आपर mention है कि यह trial pack है मतलब sample pack है इसे sell करने के लिए नहीं है और अगर मैं बात करो इन पूरी चीजों में इसका जो actually packaging है वो step का है कुछ काच की बतल में छोड़ा सा छोटू सा मुझे यह काफी पसंट आइसका smell मुझे बहुत है अच्छा लगा और अगर मैं बात करो इन दूनों की perfume की तो मुझे यह पसंट आया ठीक है तो यह था मे दिटल्स वीडियो है वो चल्दी से में चाल के अतोर होगा और आज के वीडियो बस इतना ही था तो प्लीज में चाल को सब्स्राब कर दो साथ में बेल बन के को भी क्लिक कर दो तो चल्ड़ा friends मिलते हैं मेरे नेस वीडियो में तब तक के लिए टेक केर